Hello and welcome to Prince Civil Services YouTube channel. My name is Chitranshu Pandey and today I am in front of you with another video of current affairs. और आज जो हमारा टॉपिक रहने वाला है वो इस समय सबसे अधिक चर्चा में है और वो है joshimath crisis, यानी joshimath का संकट। जैसा कि आप परिचित होंगे कि पिछले कुछ दिनों में उत्तराखंड के एक शहर joshimath में कुछ नेचुरल और अदर रीजन से कुछ ऐसी चीज़ें देखने को मिली हैं जो एक नेचुरल डिजास्टर की ओर इशारा कर रही हैं। ऐसे में यहाँ पर घरों में दरारें आना, जैसा कि आप इमेज में देख भी सकते हैं, चट्टानों का या फिर सड़कों का टूट जाना आपस में, ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसके चलते सरकार को एक इवैक्यूएशन प्रोसेस के तहत यहाँ के पूरे शहर में रहने वाले लोगों को घरों से निकालना पड़ रहा है। और इसके पश्चात अब यहाँ पर एक बार फिर से यह मुद्दा गर्म हो चुका है कि क्या इन डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स को एनवायरनमेंट को ताक में रखते हुए बनाना उचित है या नहीं। तो आज इस वीडियो में हम इसी टॉपिक पर विस्तार से चर्चा करेंगे और यह भी जानने का प्रयास करेंगे कि यूपीएससी और ऐसे कुछ अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए ये टॉपिक में हमें क्या क्या जानना आवश्यक है और इसकी प्रिपरेशन हम कैसे कर सकते हैं। चलिए, बहुत कुछ है वीडियो में डिस्कस करने के लिए, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले डिस्कस करते हैं कि इन this video हम लोग क्या क्या चीज़ें देखने वाले हैं या किस तरह से इस वीडियो को आगे हम प्रोसेस करेंगे। सबसे पहले आपको ये जानना आवश्यक है कि ये टॉपिक है joshimath crisis, ये टॉपिक आपके यूपीएससी सिलेबस में कहाँ बिलोंग करता है। तो अगर हम मेंस की बात करें तो नेचुरल डिजास्टर का जो टॉपिक है, इसके अलावा फ्लड्स और ड्रॉट्स का जो टॉपिक है और लैंडस्लाइड, ये सारे टॉपिक्स कहीं ना कहीं इस joshimath crisis में इन्वॉल्व हैं। यहाँ पर आप जीएस पेपर 1 में ज्योग्राफी वाले सेक्शन में, जीएस पेपर 3 में एनवायरनमेंट वाले सेक्शन में और नेचुरल डिजास्टर वाले सेक्शन में आप इसको यूज कर सकते हैं या वहाँ पर यह आपके लिए उपयोगी सिद्ध हो सकता है। इस वीडियो में हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे वाई इन न्यूज़, कि ये टॉपिक हाल ही में चर्चा में क्यों है। इसके बाद हम डिस्कस करेंगे what is land subsidence. Land subsidence या हिंदी में कहें तो भूस्खलन या क्या है, इसका कॉन्सेप्ट क्या है और क्यों अधिकतर जो भी आज के साइंटिस्ट हैं जो भी इन पर रिसर्च कर रहे हैं वो इसी को joshimath में आए हुए इस संकट का कारण बता रहे हैं। इसके अलावा हम ये भी देखने का प्रयास करेंगे कि joshimath के साथ इन पर्टिकुलर क्या क्या इश्यूज हैं, यानी कि एक शहर के रूप में इसकी अगर हम भौगोलिक संरचना की बात करें, इसकी हम स्थिति की बात करें या इसमें चल रहे कुछ डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स की बात करें, तो इन सब ने किस तरह से joshimath में इस संकट को लाने में एक भूमिका का निर्वहन किया है उसको भी समझेंगे। इसके बाद हम देखेंगे कि रिसेंटली गवर्नमेंट ने अभी इसे हालिया कुछ दिनों में क्या क्या एक्शंस लिए हैं और क्या क्या इसमें घोषणाएं की हैं कि वो क्या करने वाले हैं संकट से निपटने के लिए। प्लस At last we will also discuss that what should be do now, कि अब हमें ऐसे किसी संकट को वापस ना आने देने के लिए या फिर ऐसे किसी डिजास्टर से बचने के लिए इन शहरों में या joshimath जैसे शहरों के लिए क्या क्या अप्रोच अपनानी होंगी, क्या क्या नए हमको इनोवेशंस लाने होंगे। तो इन सब चीज़ों पर हम विस्तार से आज चर्चा करने वाले हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले देखते हैं वाई इन न्यूज़, चर्चा में क्यों है। तो अगर हम बहुत बेसिक इन्फॉर्मेशन से शुरू करें तो हाल ही में आपको पता है कि उत्तराखंड के joshimath में लैंडस्लाइड्स हो रही हैं, जगह जगह पर क्रैक्स आ रहे हैं, घरों में क्रैक्स आ रहे हैं, रोड्स में क्रैक्स आ रहे हैं और उसके चलते कहीं ना कहीं यहाँ पर गवर्नमेंट एक इवैक्यूएशन प्रोसेस के तहत कुछ लोगों को उनके घरों से निकाल रहे हैं। इसके अलावा पर्टिकुलर एरियाज को खाली किया जा रहा है और ये सब चीज़ें कहीं ना कहीं एक बार फिर से आम जनता के मन में डर का माहौल पैदा करती हैं, क्योंकि हम सबको याद है कि 2014 में आने वाला केदारनाथ फ्लड या केदारनाथ की जो त्रासदी हुई थी उसने कितना ज़्यादा नेचुरली और ह्यूमन रिसोर्सेस को नुकसान पहुंचाया था। तो ऐसे में हमें सबके मन में एक डर है कि एक बार फिर से कहीं उत्तराखंड केदारनाथ वाली त्रासदी को दोहरा ना दे। तो इसके अलावा अगर हम कुछ बेसिक फंडामेंटल्स फैक्ट्स पर बात करें तो joshimath, इसको पहले ज्योति मठ के नाम से भी जाना जाता था और ये बेसिकली एक सिटी है, एक छोटा सा कस्बा या शहर है आपके उत्तराखंड के चमोली डिस्ट्रिक्ट में। चमोली डिस्ट्रिक्ट के पास ही में ही आपका joshimath एक डिस्ट्रिक्ट, एक सिटी कह सकते हैं, कस्बा टाउन कह सकते हैं। और इसी के पास एक बहुत फेमस हिल स्टेशन भी है जिसका नाम है औली। तो औली यहाँ पर ही स्थित है और joshimath अपने रिलीजियस रीजंस के चलते और औली के टूरिज्म एक स्पॉट बनने के चलते बहुत ज़्यादा क्राउडेड होता जा रहा है, बहुत ज़्यादा यहाँ पर रश भी आ रहा है, जिसके चलते कहीं ना कहीं हमको ये इम्पैक्ट के रूप में देखने को मिल रहा है। अगर हम बात करें कि इसकी हाइट क्या है, इसका अल्टीट्यूड क्या है, तो 6000 इसका अल्टीट्यूड है। 6000 फीट की हाइट पर joshimath स्टेब्लिश है, बना हुआ है एक शहर। तो ये अपने आप में दर्शाता है कि इसकी ऊंचाई इतनी ज़्यादा है, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं नेचुरल डिजास्टर्स आने की संभावना अपेक्षाकृत समतल मैदानों की तुलना में ज़्यादा हो जाती है। अगर हम बात करें कि अभी लेटेस्ट क्या क्या चीज़ें हुई हैं तो आपको देखना होगा कि the appearance of cracks on many roads and houses across Joshimath due to land subsidence. जितने भी लेटेस्ट रिसर्च आ रही हैं, जितने भी लेटेस्ट चीज़ें डेवलप हो रही हैं, उसमें यही बताया जा रहा है कि लैंड सब्सिडेंस यानी भूस्खलन के चलते ही कहीं ना कहीं joshimath में ये सारी चीज़ें देखने को हमको मिल रही हैं। अगर हम मैप पर लोकेशन की बात करें तो ये है अपना भारत और इस भारत में ये है आपका उत्तराखंड, आपका राज्य। और इस राज्य के अगर हम इंटरनल मैप में जाएंगे तो आप अगर देखेंगे कि हरिद्वार या ऋषिकेश से इस दिशा में ये रहा आपका joshimath, और ये joshimath कहीं ना कहीं उस चार धाम यात्रा का एक प्रमुख बिंदु भी बन जाता है। यहीं पास में ही आपका जो है देवप्रयाग संगम भी है, जो कहीं ना कहीं रिलीजियस एस्पेक्ट से एक बहुत ज़्यादा माना जाने वाला क्षेत्र है। और यहाँ पर जनता के बहुत से लोग जो हिंदू धर्म को मानने वाले हैं वो अपना तीर्थ यात्रा करने के लिए भी जाते हैं। तो ऐसे में यह भी कहना गलत नहीं होगा कि ये एक बहुत ज़्यादा बड़ा टूरिस्ट पॉइंट भी बन के सामने आ रहा है, और ऐसे में इस पर कहीं ना कहीं बर्डन भी बढ़ता जा रहा है, और यही बर्डन का इम्पैक्ट है कि आगे चलकर हमें केदारनाथ और अब joshimath का क्राइसिस देखने को मिल रहा है। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। ये कुछ इमेजेस हैं जिससे आप अनुमान लगा सकते हैं संकट कितना गहरा है। इस पहली इमेज में आपको इस रोड में एक क्रैक देखने को मिल रहा है। ये क्रैक लेटेस्ट डेवलप हुआ है पिछले ही कुछ दिनों में। इसके अलावा घरों के भीतर जो फर्श है वहां पर भी इस तरह के क्रैक्स देखने को मिल रहे हैं। तो ये कहीं ना कहीं लैंडस्लाइड्स का या लैंड subsidence का ही परिणाम है कि धीमे धीमे भूमि, जमीन दरक रही है, आपस में अंदर अंदर धंस रही है, और इसके चलते घर और रोड और जितनी भी चीज़ें बनी हुई हैं वो सारी चीज़ें अपने आप में चटक रही हैं और टूट रही हैं। साथ ही अगर आप इस इमेज को ध्यान से देखेंगे तो ये एक घर है जो हाल ही में फोटो खींची गई है इंडियन एक्सप्रेस द्वारा। इसमें इस घर में कितने ज़्यादा क्रैक्स आए हैं, और जो मैंने आपको बताया joshimath एक कस्बा ही है, तो ऐसे में अधिकांश जनता ऐसे ही घरों में रहती है, कच्चे घरों में, इनमें पक्की सीमेंट की वो भी दीवार भी नहीं है। वहाँ पर ऐसे क्रैक्स आना कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ी त्रासदी का की तरफ इशारा कर रहे हैं। तो अब आइए बात करते हैं हम कुछ फंडामेंटल्स पर, कुछ बेसिक चीज़ों पर कि what is land subsidence, यानी भूस्खलन क्या है। ये भूस्खलन क्या रीज़न है कि इसके चलते ये चीज़ें आपको देखने को मिल रही हैं। तो land subsidence is when the ground sinks और settles. In the very briefly we can understand कि जब भी जमीन आपस में, जमीन के अंदर कुछ चीज़ें आपस में सेटल होती है, यानी कि अगर आपने कभी कोई रेत का टीला बनाया हो तो आप देखेंगे रेत का टीला आपस में ही सेटल होता रहता है और दरकने के बाद स्टेबल होता है। तो वैसा ही कुछ जैसा आप इस इमेज में भी देख सकते हैं कि कैसे ये लैंड जो है, एक तो आपका ये माउंटेनियस रीजन है तो लैंड एक स्लाइडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से बना हुआ है, और ऐसे में यहाँ पर जब ये सेटल होता है इंटरनली तो यहाँ पर अंदर आपको पता है वाटर है, तो सेटल होने के बाद लैंड थोड़ा नीचे की तरफ सरकता है, और यही है आपका लैंड subsidence, भूस्खलन, कि लैंड अपने आप को स्टेबल करने के लिए थोड़ा नीचे की ओर सरक जाता है। तो इसके रीजंस क्या क्या हो सकते हैं? देखिए, सबसे मेन तो नेचुरल रीजंस तो होते ही हैं। माउंटेनियस रीजंस पर जनरली जो आपका ये उत्तराखंड वाला रीजन है, जो मैं आपको आगे बताऊंगा अभी, कि इंडिया के सेस्मिक मैप में ये कुछ सबसे ज़्यादा हाईली सेस्मिक जोन में आता है, जोन 5 में आता है, तो सबसे वो भूकंप के पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे ज़्यादा कह सकते हैं रेड जोन में आता है। तो ऐसे में नेचुरल रीजन से ये चीज़ें होती हैं, बट इसके अलावा कुछ ह्यूमन जेनिक रीजंस भी हैं। फॉर एग्जांपल अनप्लान्ड कंस्ट्रक्शंस जो हैं, ओवर पॉपुलेशन यानी ज़रूरत से ज़्यादा जो है जनता का वहाँ पर पहुँचना, ज़्यादा जनसंख्या होना, obstruction of the natural flow of water and hydel power activities. ऐसे रिसेंटली अभी उत्तराखंड में उसी रीजन में एक हाइडल पावर एक्टिविटी भी सामने आई थी जो प्रोसेस में है, एक प्रोजेक्ट बन रहा था जिसे अभी फ़िलहाल गवर्नमेंट ने एक्शन लेते हुए इसे थोड़ा देर के लिए, कुछ समय के लिए कह सकते हैं, रोक दिया है। इसके अलावा area is a seismic zone, frequent earthquakes इस एरिया में आते रहते हैं एंड नेचुरल प्रोसेस भी हैं कुछ, फॉर एग्जांपल सॉइल कॉम्पैक्शन है of the movement of earth crust. तो ये कुछ रीजंस हैं जो नेचुरल भी हैं, इसके अलावा ह्यूमन जेनिक भी हैं, जहां पर इनके चलते आपको लैंड subsidence वाली घटना देखने को मिल जाती है। और अगर हम बात करें कि joshimath इन पर्टिकुलर इसके साथ क्या क्या इश्यूज हैं, क्या joshimath के कुछ अलग चीज़ें डेवलप हो रही हैं, क्योंकि ऐसे तो भारत में हिमालयन रेंज में, माउंटेनियस रेंज में काफ़ी सारे शहर हैं, पर joshimath में ही ये प्रॉब्लम क्यों आ रही है, ये क्वेश्चन आना लाजमी है। तो joshimath जो है is a sand and stone deposit है, बेसिकली एक तरह का बालू और पत्थर का ढेर है। ये कोई पर्टिकुलर रॉक नहीं है इसका सॉइल, मतलब कोई पत्थर पर बहुत स्ट्रॉन्ग ऑब्जेक्ट पर बना हुआ बेस नहीं है, और ये जस्ट कह सकते हैं कंपोजिशन ऑफ सॉइल है जो वहाँ पर इकट्ठा हो गई है और इसी पर ये सरफेस बना हुआ है। सो ऐसे में जो ये जो पर्टिकुलर रेंज है, ये पर्टिकुलर सरफेस है, ये लार्ज कंस्ट्रक्शन या टाउन्स को डेवलप करने के पॉइंट ऑफ व्यू से ठीक नहीं है, because first thing ये एक माउंटेनियस रेंज है, यहाँ पर नेचुरली चीज़ें ऊपर नीचे होती रहती हैं, अर्थक्वेक के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत हाईली कंस्ट्रक्टिव जोन है। इसके अलावा यहाँ पर इस रेंज पर कई रिवर्स का फ्लो है बहुत ज़्यादा बड़ा, इसमें अक्सर जो जल है, जो पानी है वो ऊपर नीचे होता रहता है उसका फ्लो। तो ऐसे में बहुत बड़े टाउन को बिल्ड करना या बहुत ज़्यादा कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट्स को चलाना, इसके लिहाज से Joshimath is not a good option. But unfortunately यहाँ पर ना सिर्फ जनसंख्या बढ़ रही है लगातार, टूरिस्ट का आवागमन बढ़ता चला जा रहा है, प्लस हम कई ऐसे कंस्ट्रक्शंस को भी, प्रोजेक्ट्स को भी ला रहे हैं जिसके चलते यहाँ पर बहुत ज़्यादा नेचर पर प्रेशर क्रिएट हो रहा है। इसके अलावा blasting high tariff and lack of sufficient drainage system, ये कुछ अदर इश्यूज हैं जो joshimath फेस कर रहा है। ब्लास्टिंग it means जो माइंस हैं, जो पहाड़ों को हटाने के लिए वहाँ पर रोड या कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट्स को लगाने के लिए हमें पहाड़ों पर ब्लास्ट करना पड़ता है। ब्लास्ट का इंस्टेंट इम्पैक्ट भले ही ना हो, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए ये ज़मीन के अंदर एक कंपन कह सकते हैं पैदा कर देता है, जो आगे चलकर ऐसे प्रॉब्लम्स के रूप में सामने आता है। हाई ट्रैफिक जैसा मैंने आपको बताया है, lack of sufficient drainage services भी हैं एक बड़ा इशू। इसके चलते कहीं ना कहीं ज़मीन के अंदर जो जल का स्तर है, पानी का जो एक स्तर उचित होना चाहिए वो मेंटेन नहीं हो पा रहा है। On the other hand water is not allowed to flow naturally. इस joshimath में वाटर को कहीं ना कहीं ब्रिजेस, बांध, इन सब के द्वारा कहीं ना कहीं वाटर को उसके नेचुरल रूट को डाइवर्ज किया जा रहा है, जिसके चलते कहीं ना कहीं वाटर वे जो वाटर है उस पर भी प्रेशर क्रिएट हो रहा है and large amount of water has relocated down into the beneath of surface. बहुत सिंपल सा इसका लॉजिक है कि अगर कोई रिवर ऐसे फ्लो कर रही है और हम अगर इसके रूट को चेंज करते हैं तो ऐसे में बहुत ज़्यादा ऑप्शन इसके साथ हैं कि पानी या तो सरफेस के अंदर चला जाएगा या फिर ये फ्लड के रूप में इधर उधर फैल जाएगा। सो इन this reason यहाँ पर पानी सरफेस के अंदर जा रहा है एंड that's why इस पानी के जाने से जो वहाँ का सॉइल है बहुत ज़्यादा नर्म या कह सकते हैं मॉइस्चर वाला हो गया है और इसमें कोई बड़े प्रोजेक्ट्स जब बनाए जाते हैं तो वो सॉइल मॉइस्चर के कारण दरक जाता है, उसके अंदर ही धंस जाता है, जिससे आपको लैंडस्लाइड्स या लैंड subsidence देखने को मिलता है। इसके अलावा ओवर टूरिज्म, बद्रीनाथ, हेमकुंड साहिब और शंकराचार्य टेम्पल, ये कुछ प्राइम लोकेशंस हैं, प्राइम कह सकते हैं लैंडमार्क्स हैं joshimath के, जहां पर बहुत ज़्यादा इन सब चीज़ों के लिए यहाँ पर आपको भीड़ देखने को मिलेगी। इसके अलावा आपको औली जैसे एक टूरिस्ट पॉइंट के लिए जहाँ पे लोग स्नोफॉल और एक बहुत हाइट पर स्थित हिल स्टेशन के मज़ा लेने के लिए जाते हैं, ऐसे में टूरिज़्म यहाँ पर मैंने बताया बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है और ये कहीं ना कहीं ओवर टूरिज़्म के रूप में भी सामने आ रहा है। इसके अलावा ये एरिया आपके सेस्मिक जोन में फॉल करता है और इस सेस्मिक जोन को समझने के लिए हमें इसे देखना होगा। अगर आप इस मैप को ध्यान से देखेंगे तो ये इंडिया का मैप है जिसमें कुछ कलर्स में इंडिया की लोकेशंस को डिफाइन किया गया है, डिवाइड किया गया है। और अगर आप इस हिमालयन रेंज को ध्यान से देखेंगे तो इन रीजन्स में जहां पर आपको रेड कलर दिख रहा है, ये in the point of view of earthquakes zone 5 में लाई करता है, जो वेरी हाई रिस्क जोन कहलाता है, जहां पर शेकिंग बहुत ज़्यादा होती है। प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी अगर आपको पता हो तो प्लेट्स भी काफ़ी ज़्यादा मूवमेंट करती हैं और ऐसे में उत्तराखंड का जो रीजन जहां पर आपका joshimath लाई करता है वो इस जोन 5 में ही आता है। तो ये कुछ चीज़ें हैं जो आपको समझनी होंगी बेसिक ज्योग्राफी की, ताकि आप ये समझ सकें कि कैसे joshimath जो है एक बहुत कह सकते हैं कि इशारा था कि हमें किस तरह से अपने आप को कंट्रोल करना होगा, हमें किस तरह से उसकी नेचुरल चीज़ों को बना कर रखना होगा। बहुत ज़्यादा ओवर कंस्ट्रक्शन, नए नए प्रोजेक्ट्स को लाने के बजाय हमें इसको डाइवर्स करना होगा ताकि किसी भी पर्टिकुलर प्लेस पर, टाउन पर बहुत ज़्यादा प्रेशर क्रिएट ना हो।
इसके अलावा अगर हम बात करें कि रिसेंटली गवर्नमेंट ने इसमें क्या क्या एक्शंस लिए हैं, तो इन एक्शंस को समझते हुए ही हम ये भी देखने का प्रयास करेंगे कि अभी कौन कौन से मेजर प्रोजेक्ट्स जो हैं वो वहाँ पर वर्किंग हैं। तो इन प्रोजेक्ट्स में सबसे पहले बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन BRO ने अभी एक नया रोड कंस्ट्रक्शन कर रहा है, एक हाईवे बाईपास कंस्ट्रक्शन कर रहा है, जिसे आप कह सकते हैं हेलांग औली बाईपास। ये कहीं ना कहीं joshimath और दिल्ली को जो हाईवे कह सकते हैं कनेक्ट करता है, उस पर से प्रेशर हटाने के लिए एक हेलांग joshimath बाईपास औली बाईपास को बनाया जा रहा है। और इस बाईपास को बनाने के लिए, इसको और ब्रॉड करने के लिए कहीं ना कहीं यहाँ पर हमको पहाड़ों को तोड़ना पड़ रहा है, पेड़ों को काटना पड़ रहा है और नेचुरल रिसोर्सेज हमें जो भी हैं उन्हें एक्सप्लॉइट करना पड़ रहा है। तो ऐसे में इन पर बहुत ज़्यादा प्रेशर क्रिएट हो रहा है। इसे रिसेंटली गवर्नमेंट ने फ़िलहाल कह सकते हैं रोक दिया है, इस पर एक तरह का ब्रेक लगा दिया है। इसके अलावा यहाँ पर NTPC national thermal power corporation ने एक और प्रोजेक्ट को लॉन्च किया था, जिसका नाम आप देख सकते हैं तपोवन विष्णुगाड हाइडल प्रोजेक्ट। ये भी joshimath से कोई बहुत ज़्यादा डिस्टेंस पर नहीं है और इस प्रोजेक्ट के चलते कहीं ना कहीं वाटर पर थर्मल पावर बनाने का प्रोग्राम चल रहा था और ये भी यहाँ के रेंज पर, इस पर्टिकुलर एरिया पर एक नेचुरल प्रेशर क्रिएट कर रहा था। इसके अलावा इसे भी पॉज कर दिया गया है, कुछ समय के लिए रोक दिया गया है, मोस्ट प्रोबेबली इसे शायद रीस्टार्ट नहीं भी किया जाएगा। तो joshimath औली रोपवे एक और रोपवे है, मैं आपको बताना चाहूँगा। joshimath जो है थोड़ा सा अल्टीट्यूड उसका कम है, on the other hand Auli एक मैंने बताया हिल स्टेशन है joshimath के पास, तो ऐसे में joshimath से औली जाने के लिए एक लंबा टाइम लगता है, प्लस ऑलमोस्ट 60 डिग्री की हमें जो है रोड्स लेनी पड़ती हैं, जिसमें ट्रैवल करना बहुत टफ है। तो ऐसे में joshimath से औली पर सीधे रोपवे बनाने का भी काम चल रहा है, जो कहीं ना कहीं फिर से मैं बोलूँगा प्रोजेक्ट पर जो है, ऐसे प्रोजेक्ट जो हैं नेचर पर प्रेशर क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पर ये भी कहीं ना कहीं इसे पॉज कर दिया गया है अभी कुछ समय के लिए। ऑल कंस्ट्रक्शन वर्क्स जो भी चल रहे थे joshimath म्युनिसिपल में एरिया में, उसे भी फिलहाल हॉल्ट कर दिया गया है, यानी कि रोक दिया गया है। तो ये सारी चीज़ें एक्शंस गवर्नमेंट ने इंस्टेंटली ली हैं इन सब चीज़ों को देखने के बाद। ऑन the other hand जो भी इवैक्यूएशन प्रोसेस है वो चल रहा है। NDRF की कुछ टीम्स को रिसेंटली डिप्लॉय किया गया है joshimath में, ताकि अगर कोई फर्दर क्राइसिस आता है, नेचुरल डिजास्टर आता है, तो तुरंत उस पर हम एक्शन ले सकें, बचाव की जो भी कार्रवाई है हम उसे स्टार्ट कर सकें। और इस इवैक्यूएशन प्रोसेस में ऑलमोस्ट कई गाँवों, कई उस कस्बे के कई परिवारों को इवैक्यूएट कर भी लिया गया है, वो उसे खाली करवाने का काम बहुत तेज़ी से चल रहा है। तो ये सारे एक्शंस जो हैं वो गवर्नमेंट लेती हुई हमको नज़र आ रही है। तो इसके बाद अगर हम बात करें कि ये सारी चीज़ें ठीक हैं, बट कहीं ना कहीं ये चीज़ें वही हैं कि बहुत देर हो गई।
ये चीज़ें करते करते, और हमने केदारनाथ के क्राइसिस से भी बहुत ज़्यादा सबक नहीं लिया और आज हमें joshimath में कुछ वैसी ही चीज़ें फिर से देखने को मिल रही हैं। तो क्या चीज़ें हमें अब ऐसी करनी चाहिए for the long term perspective? Temporary तो हमने कुछ सॉल्यूशन चलिए निकाल लिए, but for the long term perspective हमें क्या ऐसा इन रेंज इन एरियाज में करना चाहिए सो that हमें कोई दूसरा joshimath देखने को ना मिले। So according to research data and all the scientist information हमें इन स्टेप्स पर काम करने की आवश्यकता है। जैसे first, imposition of restrictions on heavy construction. जैसा कि मैंने आपको बताया, इन माउंटेनियस हिमालयन रेंज पर बहुत ज़्यादा हैवी कंस्ट्रक्शन की ना ही नीड होनी चाहिए और ना ही इन्हें कह सकते हैं आगे प्रोसेस करना चाहिए, इन्हें रोकना चाहिए। हम उसे नेचुरल ही रखें ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि कहीं ना कहीं जो टूरिज़्म है, जो भी लोग जाते हैं वहाँ पर, वो कहीं ना कहीं नेचर को फील करने जाते हैं। अगर हम उसको थोड़ा नेचुरल और एडवेंचरस ही रखेंगे तो कहीं ना कहीं ये ठीक रहेगा नेचर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी, और इन ऐसी कोई हमको डिज़ास्टर भी देखने को नहीं मिलेगा। कीपिंग the boulders. अब बोल्डर्स अगर आप समझना चाहें तो कुछ इस फोटो में ध्यान दें, बड़े बड़े पत्थर होते हैं जो कहीं ना कहीं हमको चट्टानों पर पड़े हुए दिखाई पड़ते हैं। जनरली जब कोई रोड बनाई जाती है या कुछ भी कंस्ट्रक्शन का काम होता है तो इन बोल्डर्स को हटा दिया जाता है, इन्हें अननेसेसरी माना जाता है। But on the other point of view it has been proved that जो बोल्डर्स हैं कहीं ना कहीं उस सॉइल को, उस पूरे एरिया को स्टेबल रखने में बहुत इंपॉर्टेंट भूमिका निभाते हैं, तो हमें इनको भी हटाने से बचना चाहिए। कंजर्विंग the trees, obviously जो वहाँ के पेड़ हैं उनको नहीं काटना चाहिए, कहीं ना कहीं आपको पता है कि पेड़ ही हैं जो भूमि के स्थायित्व को बनाकर रखते हैं। इसके अलावा agriculture on the slopes must be avoided. जो भी स्लोपिंग एरियाज हैं वहाँ पर एग्रीकल्चर नहीं करना चाहिए। प्रिवेंटिंग वाटर सीपेज, जितना ही वाटर का आउटफ्लो है उसे रोकना होगा हमें। Road should be metalled and without scoopers. इसका मतलब ये है कि हमें रोड ना सिर्फ मेटल से बिल्ड करनी चाहिए बल्कि हमें ऐसी रोड्स को बिल्ड करना चाहिए जो बहुत लंबे टाइम तक वाटर को अपने ऊपर जमा ना होने दें, ये इन्हें बाहर कर दें, सो that road ख़राब नहीं होगी, चाहे हमको रोड के थ्रू पानी अंदर नहीं जाएगा और इसके चलते रोड टूटेंगी नहीं। Reverse flow should be carried out. इसके अलावा टाइम बाउंड रिकंस्ट्रक्शन प्लान हमको एक बिल्ड करना होगा कि हम कैसे रिकंस्ट्रक्शन करेंगे इस पूरे एरिया का joshimath का, और एक पर्टिकुलर टाइम पीरियड में इसे फिनिश करेंगे। And at the last continuous seismic monitoring हमको रखनी होगी कि अर्थक्वेक के लिए हमको मॉनिटरिंग रखनी होगी इस पर्टिकुलर एरियाज की कि यहाँ पर कब अर्थक्वेक आ सकता है या फिर आया है। तो इन सारे अगर हम कह सकते हैं प्रिकॉशंस को लाएंगे तो कहीं ना कहीं हम इन सारे प्लेसेस को, joshimath जैसे प्लेसेस को प्रिवेंट कर पाएंगे in further for any further natural disaster, और हमें इन्हें लाने की आवश्यकता भी है।
सो आज के वीडियो में इतना ही। I hope आपको इस पूरे क्राइसिस के सभी डायमेंशन से मैंने रूबरू करा दिया है और आपको बहुत कुछ इसमें जानने को मिला होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो कृपया वीडियो को लाइक करें। Thank you, bye.